हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Redmi 10a phone में आप लोग storage को कैसे इंक्रीज़ कर सकते हो। ठीक है गाइस, अगर आपके पास एक Redmi 10a phone है और उसमें आप लोगों को storage जो है वो बार-बार फुल हो जा रहा है या खाली कर रहे हो फिर भी खाली नहीं हो रहा है, तो उन सब प्रॉब्लम को जो है आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा गाइस, और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को तीन चार टिप्स देने वाला हूँ गाइस। उन टिप्स को यूज़ करके जो है आप लोग अपने storage को इंक्रीज़ कर सकते हो अपने Redmi 10a के फ़ोन में। ठीक है गाइस, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो storage को इंक्रीज़ करने के लिए सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है गाइस, यहाँ पर आप लोगों को गैलरी को ओपन कर लेना है। ठीक है गाइस, यहाँ पर से आप लोग जो भी फ़ोटोज़ और वीडियोज़ वगैरह को यूज़ नहीं कर रहे हो उन सबको जो है डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद भी अगर आप लोगों को जो है storage खाली नहीं हो रहा है, इसका मतलब क्या है गाइस, आपका जो भी डिलीट किया हुआ फाइल है वो सब ट्रैश में जमा हो रहा है। ठीक है गाइस, तो ट्रैश से आप लोग कैसे डिलीट कर सकते हो उन फाइल्स को, उससे डिलीट करने के लिए यहाँ पर आप लोगों को गैलरी में जाना है। गैलरी में जाने के बाद देख सकते हैं इस साइड में एक एल्बम्स का ऑप्शन है, एल्बम्स में आप लोगों को क्लिक करना है। एल्बम्स में क्लिक करते ही देख सकते हैं यहाँ पर एक ट्रैश का ऑप्शन है, ये वाला ऑप्शन देख सकते हैं, इसमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके जितने भी डिलीट फाइल होंगे सब यहाँ पर आप लोगों को दिख जाएंगे। ठीक है गाइस, इसलिए जो है आप लोगों का storage खाली नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर से जब आप लोग उसको डिलीट करोगे सिलेक्ट करके, तभी जो है आप लोगों का storage खाली होगा। तो ट्रैश फाइल से आप लोग सब डिलीट कर दीजिएगा इस अपने डिलीट फाइल को, तब आप लोगों का storage जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, उसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रेडमी के फ़ोन में एक सिक्योरिटी का एप्लीकेशन आता है, इस एप्लीकेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक क्लीनर का ऑप्शन है, क्लीनर पे क्लिक करना है। क्लीनर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को क्लीन करना है। देख सकते हैं क्लीन अप का ऑप्शन आ गया है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही आपका जो भी कैची फाइल वगैरह हो, होगा ये सब यहाँ पर डिलीट हो जाएगा। ठीक है गाइस, ऐसे करके भी जो है आप लोगों अपने storage को इंक्रीज़ कर सकोगे। उसके बाद आप लोग क्या कर सकते हैं गाइस, अगर आप लोगों ने बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड करके रखे हैं, जैसे कि यहाँ पर बहुत सारे गेम्स है या आप लोगों का बहुत सारे एप्लीकेशंस है, तो अगर आप लोग वो सब यूज़ नहीं कर रहे हो तो उन सबको जो है आप लोगों को यहाँ से डिलीट कर देना है। जो भी आपका आप लोग यूज़ नहीं कर रहे हो उसको डिलीट कर दो, आपका storage जो है इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पर से अगर इंस्टॉल किया है तो उसको डिलीट कैसे करोगे गाइस, डिलीट करने के लिए यहाँ पर जिस भी एप्लीकेशन को आप लोगों को डिलीट करना है सिंपली आप लोगों को उस एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करके रखना है। ठीक है गाइस, लॉन्ग प्रेस करते ही यहाँ पर देख सकते हैं अनइंस्टॉल का ऑप्शन आ गया है। तो यहाँ पर से जो है हम अगर अनइंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे, हमारा जो ये एप्लीकेशन है वो अनइंस्टॉल हो जाएगा। मैं आप लोगों को करके दिखा देता हूँ। देख सकते हैं अनइंस्टॉल पे क्लिक किया और यहाँ पर अनइंस्टॉल हो गया। ठीक है गाइस, ऐसे करके आप लोग अनइंस्टॉल कर सकते हैं किसी भी एप्लीकेशन को।
उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को सेटिंग्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर से नीचे जाना है गाइस। नीचे एक ऐप्स का ऑप्शन होगा, देख सकते हैं, तो इस ऐप्स के ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक मैनेज ऐप्स का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर जितने भी एप्लीकेशन होंगे सब यहाँ पर शो हो जाएंगे। तो यहाँ पर से जिस भी एप्लीकेशन को आप लोगों को लगता है कि ये मैं ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहा हूँ, आप लोगों को सिंपली उस पर क्लिक करना है। जैसे कि आप लोग मान लीजिए मैं यहाँ पर अमेज़न का एप्लीकेशन जो है वो यूज़ नहीं कर रहा हूँ, तो इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक क्लियर डाटा का ऑप्शन आएगा, ठीक है गाइस। यहाँ पर फिलहाल मेरे अमेज़न तो मैंने अभी तक लॉगिन भी नहीं किया, इसलिए यहाँ पर क्लियर डाटा नहीं आ रहा है। मैं आप लोगों को कुछ दूसरा जो है यहाँ पर दिखा देता हूँ। तो देख सकते हैं जब मैंने कैमरा को ओपन किया तो यहाँ पर क्लियर डाटा का ऑप्शन आया। अगर हम क्लियर डाटा पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर देख सकते हैं ऊपर के साइड में क्लियर ऑल डाटा, इस पर क्लिक कर देंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे, हमारा जो भी इस कैमरा ने डाटा लेके रखा था storage, वो सब यहाँ पर क्लियर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद भी जो है आप लोगों का storage इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, उसके बाद आप लोगों को यूट्यूब को ऑन कर लेना है। मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो मैं यहाँ पर अपने यूट्यूब को जो है यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद क्या करना है गाइस, मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी। यूट्यूब ओपन होने के बाद यहाँ पर नीचे देख सकते हैं गाइस एक लाइब्रेरी का ऑप्शन होगा, यह रहा लाइब्रेरी का ऑप्शन एकदम नीचे, उस पर क्लिक करना है और कुछ इस तरीके का ऑप्शन आप लोग देख सकते हैं, आपके फ़ोन में भी ऐसा ही ऑप्शन आएगा। और यहाँ पर देख सकते हैं गाइस एक डाउनलोड्स का ऑप्शन है, ठीक है गाइस। अगर हम इस पर क्लिक कर देंगे तो आपने अगर गलती से भी यूट्यूब से वीडियोस और म्यूज़िक वगैरह को डाउनलोड किया होगा वो सब यहाँ पर शो हो जाएगा। तो इसके लिए भी जो है आप लोगों का storage लेता है। अगर आप लोगों ने डाउनलोड किया है किसी वीडियोस या मूवीज़ को तो यहाँ से जो है इसको आप लोग डिलीट कर सकते हैं। डिलीट करने के बाद आपका storage जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो आप लोग ऐसे करके भी जो है अपने storage को इंक्रीज़ कर सकते हो। उसके बाद मैं आप लोगों को और एक अच्छा टिप, टिप्स देने वाला हूँ गाइस। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, आप लोगों को जो है सबसे पहले फेसबुक में एक अकाउंट बनाना है, न्यू अकाउंट, ठीक है गाइस। अकाउंट बनाने के बाद आप लोगों को प्रोफाइल पिक्चर या कुछ भी अपलोड नहीं करना है। मैं आप लोगों को बता दूं पहले ही, कुछ भी अपलोड आप लोगों को नहीं करना है। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, फ्रेंड रिक्वेस्ट जो है किसी का एक्सेप्ट भी नहीं करना है और फ्रेंड रिक्वेस्ट किसी को भेजना भी नहीं है, ठीक है। मतलब आपके अकाउंट में जीरो फ्रेंड्स होना चाहिए, मतलब एक भी फ्रेंड जो है आपके अकाउंट में नहीं होना चाहिए। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, अपने प्रोफाइल को जो हो प्रोफाइल को लॉक कर देना है, ठीक है। लॉक करने से क्या होगा, आपका प्रोफाइल कोई भी देख नहीं पाएगा और आपके फ्रेंड लिस्ट में तो कोई है भी नहीं, तो कोई भी जो है आप लोगों का कुछ भी देख नहीं पाएगा अकाउंट में जाके। उसके बाद आप लोगों को क्या करना है गाइस, सिंपली आप लोगों को जितने भी गैलरीज में फ़ोटोज़ या वीडियोज़ वीडियोज़ वगैरह होंगे सब वहाँ पर अपलोड कर देना है, ठीक है गाइस, हाइड करके।
अपलोड कर देना है। अपलोड करने के बाद अपने गैलरी में से आप लोगों को उन सबको डिलीट कर देना है। आपके फेसबुक में जो है वो सब अपलोड कर देना है, वो सब वहाँ पर रह जाएगा, ठीक है गाइस। उसके बाद आप लोगों को जब भी देखना हो या फ़ोटोज़ को आप लोगों को चाहिए सेव करना गैलरी में, तो वहाँ पर आप लोग अपने अकाउंट को साइन इन कर लीजिए और वहाँ से जो है आप लोग सब देख पाएंगे, ठीक है। तो ऐसा भी कर सकते हैं। इंस्टाग्राम में भी आप लोग सेम प्रोसेस कर सकते हैं गाइस। प्रोफाइल को लॉक कर लीजिए, किसी को फॉलो मत कीजिए और किसी का फॉलो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट भी मत कीजिए, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके भी जो है आप लोग अपने storage को इंक्रीज़ कर सकते हो अपने redmi 10a फ़ोन में। तो कैसा लगा गाइस आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।